Hello everyone, welcome to my channel. I hope you are doing great. मैं इस चैनल में DIY और होम डेकोर रिलेटेड videos बनाती हूँ। तो आज ऐसे ही मैं दो बहुत ही खूबसूरत सा DIY आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। आज का जो DIY है कम्प्लीटली वेस्ट सामान से बना के तैयार की हुई हूँ। जो वेस्ट सामान है, जो अभी गर्मी जैसे कि चल रहा है तो सबके घर में तो आइसक्रीम वगैरह आता ही होगा, तो वैसे ही आइसक्रीम कंटेनर से मैं दो बहुत ही खूबसूरत सा DIY आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। तो फिर चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ये एक आ, कुछ ओवल शेप में एक बॉक्स था, आइसक्रीम का बॉक्स, वो ले ली हूँ। इसको सबसे पहले मैं बेस कोट लगा लूँगी। आप चाहे तो यहाँ पर एक्रेलिक या फिर Chalk paint का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक्रेलिक कलर का यूज़ कर रही हूँ। एक कोट जैसे ही अच्छे से सूख जाता है फिर हम दूसरा कोट लगाएंगे स्पॉन्ज डाबर के हेल्प से। मैं यहाँ पर जो कंटेनर का जो लीड था और जो बॉक्स था दोनों में ही अच्छे से मैं यहाँ पर बेस कोट लगा लूँगी। अब यहाँ पर एक कोट ब्रश के हेल्प में से मैं लगा चुकी हूँ। अभी इसको मैं कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पर एक स्पॉन्ज डाबर के हेल्प में से अच्छे से और एक कोट अच्छे से लगा लूँगी। अगर आपके पास स्पॉन्ज नहीं है तो आप जो बर्तन धोने के लिए स्पॉन्ज आता है मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाता है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। छोटा छोटा टुकड़ा में उसको काट लीजिए और उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। काम दोनों का सेम ही है। तो यहाँ पर जैसे हम सेकंड कोट लगा देंगे, इसको हम कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए चार से पाँच घंटा के लिए छोड़ देना है। अभी तो गर्मी है तो बहुत जल्दी से सूख जाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये लीड के ऊपर एक मार्क कर रही हूँ उसको होल करने के लिए, क्योंकि मुझे ये जो कंटेनर है इसको napkin paper रखने के लिए एक बॉक्स बनाना है, इसलिए इसको मैं पहले से मार्क करके रख रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ Decoupage napkin paper. मैं बहुत सारे वीडियो में आप लोग के साथ पहले से शेयर की हुई हूँ। मैं फिलामेंट पेपर के साथ बहुत बार काम कर चुकी हूँ। इस बार मैं सोच रही थी कि एक थोड़ा सा napkin paper के साथ काम किया जाए, क्योंकि मेरे पास बहुत दिन से ये रखा हुआ था। तो इसको मैं यहाँ पर स्टिक करने के लिए Decomagic glue का यूज़ कर रही हूँ। मैं जितना सारा सामान यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ सारा का सारा लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। बहुत लोग पूछते हैं आप लोग कहाँ से सामान लेते हैं, ज़रूर से आप एक बार मेरा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वो चेक कर सकते हैं। अभी इसको मैं Decomagic glue का एक कोट अच्छे से लगा देने के बाद अच्छे से मैं फिंगर टिप के हेल्प से इसको स्प्रेड करते जाऊंगी ताकि इसमें एकदम भी रिंकल्स वगैरह ना रहे। मैं पहले थोड़ा सा एरिया में Decomagic glue का लगा देने के बाद फिर और थोड़ा सा जो बाकी जो बचा हुआ एरिया था वहाँ पर मैं Decomagic glue को वैसे ही सेम तरीके से लगाऊंगी। उसके बाद इसको भी अच्छे से मैं यहाँ पर स्टिक कर दूँगी। अगर आपको फिंगर टिप के हेल्प में से स्टिक करने का थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है तो आप यहाँ पर ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसको आपको हल्के हाथ से इसको स्टिक करना होगा, नहीं तो ये फटने का भी चांसेस है, क्योंकि ये बहुत ही पतला सा लेयर होता है। अभी हम नेक्स्ट जो काम है यहाँ पर करेंगे वो है ये जितना सारा जो चारों तरफ जो एक्स्ट्रा जो पेपर हमारा यहाँ पर है इसको अभी हमको हटाना है।
और जहाँ जहाँ पर खाली एरिया बचा हुआ था वहाँ पर इसको हम स्टिक करते जाएंगे। देखिए दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा एरिया खाली है तो यहाँ पर हम इसको स्टिक करते जाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से, मतलब सेम तरीके से मैं जैसे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वैसे ही मैं यहाँ पर अच्छे से स्टिक कर लूँगी। अभी इसको कम्प्लीटली हमको सूखने के लिए छोड़ देना है। वही सेम तरीके से हमारा जो कंटेनर का जो नीचे वाला हिस्सा था उस पर भी हम Decoupage napkin paper का काम करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर पहले थोड़ा सा पानी लेकर के एक ब्रश के हेल्प में से मुझे थोड़ा सा इसको आधा हिस्सा में मतलब इसको बांट देना है। फिर इसको हमको स्टिक करना होगा ये बॉक्स के ऊपर, क्योंकि अगर हम मतलब सीजर के हेल्प में से या फिर कोई शार्प ऑब्जेक्ट के हेल्प में से इसको हम काटेंगे तो ये पूरा मतलब इवन दिखेगा। अनइवन हमको चाहिए थोड़ा सा जो napkin paper का जो हिस्सा, तो इसलिए मैं इसको यहाँ पर ऐसे ही सेम मतलब ये तरीके से मैं यहाँ पर इसको काट रही हूँ। नेक्स्ट वही सेम तरीके से मैं यहाँ पर Decomagic glue लगाते जाऊँगी और इसको अच्छे से स्टिक करते जाऊँगी। अगर आपको थोड़ा सा कहीं पे रिंकल्स वगैरह दिख रहा है तो आप तुरंत उसको हटा के फिर से उसको रिप्लेस कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से जैसे कि मैं कर रही हूँ। जब आप डिको मैजिक सॉरी Decoupage के साथ काम करते हैं तो आपको थोड़ा थोड़ा सा टिप एंड ट्रिक्स का ध्यान देना होगा, तभी आपका जो Decoupage का काम परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से नीचे साइड से भी थोड़ा थोड़ा जो एरिया हमारा जो एक्स्ट्रा पेपर था उसको मैं यहाँ पर स्टिक कर रही हूँ वही सेम Decomagic glue के हेल्प में से। अभी ये कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। अभी इसको हम सूखने के लिए छोड़ देंगे कम से कम आठ से दस घंटा। नेक्स्ट मैं इसके ऊपर Decomagic glue का और एक कोट अच्छे से लगा लूँगी ताकि वो एकदम वाटरप्रूफ हो जाए। अगर आपके पास Decomagic glue नहीं है तो आप फेविकॉल में थोड़ा सा पानी डाल करके यही सेम जो Decomagic glue जैसा एक ग्लू आप तैयार कर सकते हैं और इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर लीड के ऊपर जो प्री मार्क करके रखी हुई थी उसको मैं यहाँ पर काट लूँगी क्राफ्ट नाइफ के हेल्प में से। नेक्स्ट मैं यहाँ पर जो हमारा जो बॉर्डर एरिया थोड़ा थोड़ा बचा हुआ था लीड में या फिर जो कंटेनर का नीचे वाला हिस्सा में, मैं यहाँ पर सेम एक इसको जो कलर मैच करते हुए एक Chalk paint यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपके पास सेम कलर नहीं है तो आप मिक्स एंड मैच करते हुए यही सेम कलर यूज़ कर सकते हैं। अभी इसको भी हम कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए ये अभी कितना सुंदर दिख रहा है, मुझे तो बहुत ही सुंदर लग रहा था। ये जैसे ही सूख जाता है मैं यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर ये जो हाफ कट वाला जो पॉल बीड होता है इसको यहाँ पर ये जो कंटेनर का ऊपर वाला हिस्सा में यहाँ पर मैं स्टिक करते जाऊंगी एक एक। देखिए कुछ इस तरह से मैं एक ऑब्जेक्ट ले रही हूँ और इसके हेल्प में से मैं यहाँ पर एक एक को पूरा का पूरा लिड के ऊपर ऐसे ऐसे स्टिक कर लूँगी। इसका जो लुक है ये एकदम कम्प्लीटली चेंज हो गया है, अभी देख सकते हैं आप लोग। आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताना ये आइडिया। अभी इसको और अच्छे से वाटरप्रूफ करने के लिए इसके ऊपर हम वार्निश का एक कोट अच्छे से लगा लेंगे।
जैसे वार्निश का एक कोट अच्छे से लगाएंगे, इसका जो लुक है देखिए आप पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा शाइनी एक इफेक्ट आ जाएगा, जो कि मुझे कभी-कभी कोई कोई बॉक्स में अच्छा लगता है शाइनिंग वाला, और कोई कोई काम में मुझे शाइन वाला इफेक्ट अच्छा नहीं लगता है। लेकिन Decoupage काम जब करते हैं तो ये वार्निश का एक कोट अच्छे से लगाना बहुत ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो ये वाटरप्रूफ नहीं हो पाएगा, तो ज़रूरी हो जाता है। अभी इसमें हम napkin रख के मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ इसका फाइनल लुक। ये वाला आइडिया आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताना। आइसक्रीम का खाली कंटेनर से बनके ये तैयार हो चुका है बहुत ही खूबसूरत सा napkin holder. तो फिर चलिए आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ और एक बहुत ही खूबसूरत सा आइडिया है, जो कि अगेन हम यहाँ पर ले रहे एक आइसक्रीम का कंटेनर। इसको सेम वही तरीके से मैं यहाँ पर बेस कोट लगा लूँगी, पहले एक कोट अच्छे से, उसके बाद ये जैसे सूख जाता है इसके ऊपर मैं लगा लूँगी और एक कोट अच्छे से। जैसे दोनों कोट अच्छे से हम लगा लेंगे, इसको कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ली हूँ नियन Acrylic येलो कलर, तो उसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पर वाइट Acrylic कलर का यूज़ कर रही हूँ। जैसे एक ये लाइटर सेट तैयार हो जाएगा, उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी। जो हमारा बॉक्स लिए थे उसका लीड और जो नीचे वाला जो कंटेनर एरिया में मैं इसको अच्छे से लगा लूँगी ब्रश के हेल्प में से। जैसे ही पहला वाला कोट हमारा अच्छे से सूख जाएगा, नेक्स्ट मैं दूसरा कोट भी और एक अच्छे से लगा लूँगी। लेकिन इसमें थोड़ा सा मैं चेंजेस की हुई हूँ, लेकिन ये वीडियो में स्किप हो चुका है मेरे से वो। जो नियॉन Acrylic कलर में पहले मैं वाइट Acrylic यूज़ कर रही थी मिला के, लेकिन सेकंड कोट में जब लगाए डायरेक्ट नियॉन कलर का मैं यूज़ की हुई हूँ। इसमें मैं वाइट Acrylic कलर यूज़ नहीं की हुई हूँ, क्योंकि मुझे उसका जो रियल कलर है मुझे बाद में लगा कि ये ऐसे ही बहुत सुंदर लगेगा, इसलिए मैं सेकंड कोट में वो जो वाइट Acrylic कलर यूज ना करके मैं यहाँ पर डायरेक्ट अप्लाई की हुई हूँ। अभी ये दोनों कोट अच्छे से सूख जाने के बाद इसके ऊपर हम हमारा नेक्स्ट काम करेंगे। तो यहाँ पर जो लीड का जो थोड़ा थोड़ा जो किनारा किनारा में जो एरिया खाली हम छोड़ के रखे थे, इसमें मैं यहाँ पर नियन पिंक कलर का यूज कर रही हूँ। कलर ऑप्शनल एकदम आपके ऊपर है, आपको जो कलर पसंद है आप यहाँ पर वो यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जो किनारा किनारा में जो कलर लगाने के लिए यहाँ पर टू नंबर का ब्रश का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा छोटा एरिया में था इसलिए, नहीं तो और साइड में भी मतलब स्प्रेड होने का भी चांसेस है, इसलिए मैं यहाँ पर टू नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। अभी इसको भी हम दो कोट अच्छे से लगा लेंगे और इसको कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। अभी इसके ऊपर हम हमारा जो आर्ट हमारा थोड़ा सा बनाएंगे, तो उसके लिए मैं यहाँ पर जो कंटेनर का जो नीचे वाला हिस्सा में मैं यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से फ्लावर्स बनाऊंगी। एकदम बहुत ही बेसिक सा flower मैं यहाँ पर बना रही हूँ। आपको जैसा flower आता है फ्री हैंड में आप वैसे ही बना सकते हैं। सबसे इजी वाला जो flower है मैं यहाँ पर बनाने के लिए कोशिश की हुई हूँ, ताकि हर कोई इसको बना सकते हैं।
तो देखिए बहुत ही सिंपल सा flower मैं यहाँ पर बना रही हूँ। इसको बनाने के लिए मैं यहाँ पर जीरो नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। जैसे ही चारों तरफ हमारा flower बना के हम रेडी कर लेंगे। इसका लिप्स वगैरह भी मैं यहाँ पर वही सेम नियॉन Acrylic कलर का ग्रीन शेड में एक कलर ली हुई हूँ और उसके हेल्प से मैं यहाँ पर लिप्स वगैरह इसका बना लूँगी। ये जैसे ही चारों तरफ मैं अच्छे से लगा लूँगी, इसका जो लुक है ये कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा। अभी देख सकते हैं ये कितना सुंदर दिख रहा है। ऐसे ही करते हुए मैं चारों तरफ अच्छे से लगा लूँगी। तो इसका जो लुक है देखिए कितना सुंदर अभी दिख रहा है। बस इतना ही हमको करना है और इसके ऊपर वन इसका एक कोट अच्छे से लगा देना है। अभी दोनों का जो फाइनल लुक है आप लोगों के सामने, आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताना और दोनों में से आप लोगों को कौन सा अच्छा लगा मुझे वो भी बताना।
तो फिर बहुत ही जल्द मुलाकात होगी आप लोग के साथ एक बहुत ही खूबसूरत सा और इंटरेस्टिंग सा DIY के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।